हलो फ्रेंज, वेलकम बैक टो अमिशा केक अन कुकिंग, आज हम मार्किट वाले प्रिमिक्स का इस्सिमाल करकर चॉकलेट और वैनिला कपकेक बनाएंगे, तो शुरू करते हैं, यहाँ पर मैंने दोनों प्रिमिक्स 100 ग्राम ले लिये हैं, अब हम इसमें वन एन हाफ टेबल स्पुन ओल डालेंगे, पानी से हम बैटर पना लेंगे, कपकेक का बैटर थोड़ा सा हमें पतला रखना है, केक स्पॉन से हमें यह बैटर थोड़ा सा रनी कंसिस्टनसी में चाहिए, दोनों बैटर हम रेड़ी कर लेंगे, इस सरकी कंसिस्टनसी चाहिए, चॉकलेट बैटर भी हम रेड़ी कर लेंगे, इस सरकी कंसिस्टनसी होनी चाहिए, यहाँ पे हम पेपर कप इस्सेमाल करने वाले है, सभी कप में हम देट चम्मज भरकर बैटर डाल देंगे, बैटर हमें कप में हाफ डालना है, जिसे की अच्छे से राइज हो सके, इस तरह से हमें डेट चम्मज भरकर बैटर डालना है, यहाँ पे मैं और दो सिलिकॉन मोल्ड ले लूँगी, कपकेक के लिए इस तरह से मैंने रेडी कर लिये है, यहाँ पे हमारे 10 कपकेक रेडी होगे, इतने से बैटर में, मैंने एक पतिले में इस तरह से सभी को सेट कर लिया है, और 25 मिनिट के लिए हम इसे बेग करेंगे, टुद्पिक डाल कर इस तरह से हमें चेक करना है अगर टुद्पिक लीन आती है तो हमारे कपकेक्स रेडी है यहाँ पर मैंने 200 ml क्रीम को विप कर लिया था और यहाँ पर हम स्टार नोजल से रोजट बनाएंगे इस तरह से हम रोजट बनाएंगे आप यहाँ पर जैसे भी डिजाइन्स बनाना चाहते है उस तरह की बना सकते है इस तरह से हम स्टार्स भी बना सकते है यहाँ पर मैंने क्रीम में गनाश डाला है दो चमश भर कर हम गनाश डाल देंगे यह गनाश 2 is to 1 रेश्यो है 2 पार्ट्स चॉकलिट है 1 पार्ट क्रीम है इस तरह से दो चमश भर कर गनाश डाल कर हम मिक्स कर लेंगे और चॉकलिट क्रीम रेडी कर लेंगे इसे भी हम पाइपिंग बैग में फिल करकर रोजट बना लेंगे इस तरह से हमें रोजट बना लेने है यहाँ पर मैंने डिफ्रेंट डिजाइन की है यहाँ पर मैंने कुछ शुगर बॉल डाल दिये है कलरफुल शुगर बॉल हम वैनिला कपकेक पर डाल देंगे इस तरह से रोजट में बीच में डालने है यहाँ पर वाइट और गोल्डन बॉल्स हम चॉकलिट कपकेक पर डालेंगे इस तरह से हम सभी कपकेक रेडी कर लेंगे यहाँ पर मैंने एक कपकेक आपको तोड़कर दिखाती हूँ इसकी सॉफ्टनेस इसका टेक्शर आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है हमारी कपकेक्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो इन्फर्मेटिव लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करे और बैल आइकन को ब्रेस करे ताकि मेरी आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तैंक यू फॉर वाचिंग, बाई बाई